बिहार में जिस तरीके से एग्जिट पोल सामने आए और महागठबंधन की सरकार बनाने की बात आई, उसके बाद से पूरे बिहार में जो महागठबंधन के उम्मीदवार हैं या फिर उनके समर्थक हैं, उनमें काफ़ी उत्साह देखा जा रहा है। और आज हमारी ATN LIVE की टीम सीवान जिले के अलग अलग विधानसभा क्षेत्रों में लगभग जो प्रत्याशी हैं, जो कांटे की टक्कर में हैं, उन तक पहुंचेगी और दिखाएगी कि आखिरकार क्या कुछ आलम है, कितने उत्साहित हैं और जो जीत के जो आंकड़े हैं वो क्या कुछ है। उसको लेकर के हम पहुंचे हुए हैं सीवान के राजद के उम्मीदवार अवध बिहारी चौधरी। आप देख सकते हैं कि काउंटिंग कल है, आज 9 तारीख है और आज से ही इनके पास फिर से एक बार कर्ज करता हूं कि भीड़ उमड़नी शुरू हो गई है और चेहरे पे आप देख सकते हैं कि मुस्कुराहट है, चेहरे पे मुस्कुराहट झलक रही है। और जाहिर सी बात है कि जिस तरीके से एग्जिट पोल जो सामने आए हैं तो आखिरकार चेहरे पे मुस्कुराहट रहे क्यों नहीं। अवध बिहारी चौधरी, जैसा कि कहा जा रहा है कि इस बार महागठबंधन की सीवान सदर सीट इनके खाते में जा रही है, लेकिन कल तय होगा जब ईवीएम में जो फैसले बंद है वो खुलेंगे। उसके बाद हम दिखा रहे हैं एक बार फिर से कि देख सकते हैं सैकड़ों लोग पहुंच चुके हैं। हालांकि आने जाने का सिलसिला जो है लगातार जारी है और अवध बिहारी चौधरी को लोग बधाई भी दे रहे हैं। कल जो होगा, अब फैसले जो होंगे कल निकलेंगे, लेकिन आज से ही बधाइयाँ शुरू हो गई। आप देख सकते हैं अवध बिहारी चौधरी के पास तमाम लोग पहुंचे हुए हैं जो RJD के समर्थक हैं, महागठबंधन के समर्थक हैं। तमाम लोग पहुंच करके अवध बिहारी चौधरी को आज से ही बधाई देना शुरू कर दिए हैं। कल क्या होगा, हम अवध बिहारी जी से बात करेंगे कि कल की क्या कुछ तैयारी है। देखा जा रहा है तमाम लोग यहाँ पे पहुंच करके और काफ़ी उत्साह है, क्या कुछ तैयारियां हैं, जीत का जश्न किस तरीके से मनेगा।
काउंटिंग की तैयारी पूरे तरीके से हो गई है और हमारे कार्यकर्ता जो है बेचैनी में है कि कब काउंटिंग हॉल में हम लोग ढुक जाएं।
जी। जी जी।
तो ये बेचैनी इसलिए भी है कि फील्ड में हमारे कार्यकर्ता ने काफ़ी मेहनत किया है और इन लोगों को पूरा विश्वास है कि बिहार में तो RJD महागठबंधन की सरकार बनने जा रही है, लेकिन सीवान के आठों सीट पर राष्ट्रीय जनता दल महागठबंधन की जीत होगी, इसलिए ज़्यादा उत्साहित।
जी। जी जी। अवध बिहारी जी, बहुत अरसे के बाद फिर से एक बार आपको यह सीट मिलने जा रहा है। जिस तरह से जो कयास लगाई जा रही है, जो चर्चा है, तो अब इसके लिए आपने क्या कुछ सोचा है, आगे आपने क्या कुछ सोचा है, सीवान को कैसे सींचेंगे, कैसे सीवान को और विकसित करेंगे?
नए सिरे से सीवान को मजबूत विकास के मामले में मैं बनाने के लिए यहाँ के जो लोग हैं उनको एक बार मैं बैठाऊंगा और सब लोगों से राय लूँगा कि आप क्या चाहते हैं, हमसे क्या उम्मीद कर रहे हैं।
जी। जी जी।
और जो उन लोग वो लोग हमको राय देंगे, मैंने पूरे लोग जुट करके जो हमको हमसे उम्मीद करके जो राय देंगे उसी के अनुसार मैं सिवान के विकास के लिए और नवयुवकों नवयुवकों को रोजी रोटी देने के लिए उद्योग के मामले में मैं काम करूँगा।
एक यह भी चर्चा है कि अवध बिहारी चौधरी लालू यादव के काफ़ी करीबी हैं, उस परिवार से काफ़ी करीबी माने जाते हैं और ऐसे में यह कहा जा रहा है कि एक कद्दावर नेता आप हैं और अगर चुनाव यहाँ से आप जीत जाते हैं तो एक मंत्रालय भी आपको मिल सकता है।
यह तो लालू जी की कृपा हमेशा रही है और मैं भी उनके साथ मुस्तैदी के साथ लगा रहता हूँ।
जी।
और तेजस्वी प्रसाद यादव जो बिहार के होने वाले मुख्यमंत्री हैं, उनके, उनको भी हम में विश्वास है।
जी जी।
तो हमें जो जिम्मेवारी वो लोग देंगे, जिम्मेवारी का निर्वहन राष्ट्रीय जनता महागठबंधन के हित में और बिहार के हित में और इस जिला के हित में मैं काम करूँगा।
बीजेपी भी कह रही है कि आ, कितना हो कुछ हो जाए लेकिन हम चुनाव जीतेंगे। आपको क्या लग रहा है कि वाकई में RJD बाजी मार देगी क्या? क्या जो आपके रिश्तेदार हैं ओम प्रकाश यादव, उनको फिर से एक बार पटकनी आप देने के लिए तैयार हैं?
अब देखिए, उनकी सोच समझदारी है, वो कहाँ से चुनाव जीत रहे हैं, कहाँ से उम्मीद रखे हैं। वो कल काउंटिंग जब शुरू होगा ना तो फ़र्स्ट से सेकंड राउंड में वो लोग हॉल छोड़ करके न पता हो जाएँगे।
तो क्या माना जाएगा कि जिस अगर चुनाव परिणाम आपके पक्ष में आते हैं तो यह माना जाएगा कि सिवान में फिर से एक बार एम वाई समीकरण जिस पे कई बार सवाल उठते आए हैं वो फिर से एक बार बरकरार हो गया।
एम वाई समीकरण तो है ही, हमारे साथ ए टू जेड समीकरण जुटा हुआ है, ए टू जेड समीकरण है और सब लोगों ने हमको पसंद किया है, राष्ट्रीय जनता दल महागठबंधन और मुझे व्यक्तिगत रूप से।
जी। ए टू जेड समीकरण, और इसी का फायदा आपको मिलने जा रहा है। जी जी।
इसलिए ये समीकरण बहुत पुख्ता है और पुख्ता रहेगा और ए टू जेड के लिए हम काम करेंगे और सबको लेकर के चलेंगे, चाहे शहर हो देहात हो, सब भाइयों के कल्याण के लिए, विकास के लिए, उनके बेहतरी के लिए, उनके रक्षा सुरक्षा के लिए मैं काम करूँगा।
कुछ स्पेशल मिठाई की भी व्यवस्था कल की गई है और कुछ अलग तरीके से यहाँ पे जश्न भी मनेगा।
सब कार्यकर्ता पूरे तैयारी में है, अपने अपने तरह से लोग तैयार किया है।
जी।
लेकिन हम तमाम लोगों से यह कहना चाहते हैं कि जो काउंटिंग हो, जो जीत हो, तो सभी लोग पूरे शांति सद्भावना के साथ,
जी जी। जी जी बिल्कुल, ये तो तेजस्वी यादव जी ने भी अपील किया है,
शांति सद्भावना के साथ काम करेंगे और कहीं भी ऐसा नहीं लगे कि किसी को लगे कि ये लोग हाँ ठेस पहुँचे, उसका ख्याल करना है।
किसी दूसरे को ठेस पहुंचे। जी जी।
और सब लोगों को काफ़ी एकता के साथ सब भाइयों को जोड़ करके शहर हो या देहात के सभी कार्यकर्ता एक दूसरे को प्यार बांटने का काम करें और पूरे शांतिपूर्ण तरीके से वो काम करें। और उत्साहित तो लोग होंगे ही, स्वाभाविक है, लेकिन उत्साह ऐसा हो कि लोगों को लगे कि उत्साहित हैं, लेकिन किसी तरह के गलत नारे और गलत तरह के भ्रामक बात नहीं कर रहे हैं राष्ट्रीय जनता दल के कार्यकर्ता।
जी जी। अंतिम सर सवाल कि जो जीत अगर होगी तो वो कितने से क्या कुछ आपने कुछ आंकड़ा ऐसा निकाला है कि कितने से जीत होगी, कितने हजारों के वोटों से आप आगे होंगे?
देखिए, जीत तो होगी ही, जो हम देख रहे हैं, जो कार्यकर्ता लोगों के द्वारा जो फीडबैक है या मैं स्वयं देखता हूँ घूम करके, लेकिन हमको यह उम्मीद है कि मार्जिन ज़्यादा रहेगा।
जी। जी जी। जी जी। तकरीबन दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार ज़्यादा रहेगा, रिकॉर्ड रहेगा।
अब जो हो, लेकिन मार्जिन ज़्यादा हो रहेगा, मार्जिन रहेगा।
जी जी रहेगा।
हाँ, इसमें दो मत।
तो बिल्कुल आपने देखा कि अवध बिहारी चौधरी थे, एक परिपक्व नेता के रूप में माने जाते हैं और कहा जाता है कि राजनीति के सिवान के लिए भीष्म पिता हैं, पितामह हैं। और ऐसे में जिस तरह के आंकड़े आ रहे हैं वैसे उसी तरह से ये भी बता रहे हैं कि हमारी जीत तय है। तमाम और भी लोग मौजूद हैं, परवेज जी मौजूद हैं। ये लोग इनके चुनाव के लिए अच्छे तरीके से किस तरीके से प्लानिंग करनी चाहिए थी, ये तमाम लोग वहाँ पे मौजूद थे और उस तरीके से चुनाव लड़ा गया। राजद को कहा जाता था कि हुड़दंग वाली पार्टी है, वो पार्टी है, ये पार्टी है, लेकिन इस चुनाव को काफ़ी अच्छे तरीके से आपने लड़ने का काम किया। क्या माना जा रहा है उसका सीधा फायदा आपको मिलने जा रहा है?
जी, हम लोगों ने बहुत कहते हैं देहात में फूंक फूंक कर लात रखे हैं हम लोग।
जी जी जी।
हम लोग सभी जातियों को साथ लेकर चले हैं और सबका हम लोग ज़्यादातर नौजवानों को समर्थन मिला है।
जी।
नौजवान बेरोजगार हैं। हमारे युवा नेता श्री तेजस्वी प्रसाद यादव ने बोला है जी हम रोज़गार देंगे दस लाख और इसी के चलते हमारे सभी जाति के लोगों का समर्थन मिला है और नौजवान खुलकर हम लोग के साथ आए हैं।
जी जी। और इसी का फायदा कल मिलने जा रहा है। कल क्या होगा, कौन जीतेगा, कौन हारेगा, उसके बाद क्या होगा?
अरे हम लोग जीत रहे हैं, हम लोग की सरकार बनेगी। हम लोग पूरा तैयारी के साथ, हम लोग जितने टीम में से सभी लोग तैयारी में अच्छी तरह से तैयारी किए हुए हैं। हम लोग जी जी हम लोग हुड़दंग नहीं करेंगे।
पूरी तरह से तैयार हैं आप। जी जी। और उमेश जी हमारे साथ मौजूद हैं। उमेश जी, क्या होगा कल अगर RJD जीतती है अवध बिहारी चौधरी, तो किस तरह का जश्न मनेगा और कैसा कल का दिन होगा?
हम लोग मिठाई खाएँगे एक दूसरे को मिठाई खिलाएँगे और हरा अबीर चलेगा कल।
जी जी जी। और बहुत दिनों के बाद एक RJD को खुशी मिलेगी।
जी हाँ बहुत दिनों के बाद मिल रही है लेकिन
तो क्या लग रहा है कि अवध बिहारी चौधरी अगर चुनाव जीतते हैं तो एक मंत्रालय इन्हें मिल सकता है, क्योंकि कद्दावर नेता और काफी करीबी माने जाते हैं।
निश्चित रूप से तेजस्वी जी ने मंच पर कहा था कि आपको बड़ी ज़िम्मेदारी दी जाएगी मंत्री जी को।
जी जी।
तो निश्चित रूप से कैबिनेट मंत्रालय कोई मिलेगा कैबिनेट का।
आप बताइए विजय जी, क्या होगा कल और किस तरह से तैयारी है?
हम लोग बहुत अच्छे ढंग से जश्न मनाएँगे और हम लोग सब लोग शांतिपूर्वक सारे जश्न को मनाएँगे।
जी।
कोई हुड़दंगबाजी नहीं होगी। ये हम लोग अपील भी करते हैं अपने लोगों से।
जी।
और कुछ विशेष कल स्पेशल मिठाइयाँ भी बनेंगी।
अरे जो होगा सो हम लोग सारी व्यवस्थाएँ करेंगे।
देखिए, RJD के जो भी कार्यकर्ता हैं उनके चेहरे पे मुस्कुराहट है और मिठाइयाँ की जब बात आ रही है तो और उनके हंसी बाहर से निकल जा रहे हैं। हमारे साथ साबिर जी मौजूद है जो कि पूर्व मुखिया हैं। साबिर जी, क्या होने जा रहा है? बहुत अरसे के बाद से आप लोगों को खुशी मिलने जा रही है।
बदलाव तो हो चुका है।
हो चुका है, कंफर्म है।
बदलाव कंफर्म है। मेरे नेता, मेरे गार्जियन श्री अवध बिहारी चौधरी जी के बिहार सरकार में मंत्री बनेंगे। आज सभी लोग इनके साथ हैं, सभी वर्ग के लोग के साथ लेकर चलना हम लोग ऑर्डर दिए थे, उस हिसाब से लेकर चलेंगे।
तो यह चुनाव तो आने वाले लोकसभा पे भी काफ़ी असर डालेगा।
बहुत असर डालेगा।
डालेगा। और भी कुछ लोग मौजूद हैं यहाँ पे। हरेंद्र यादव हैं जो कि यहाँ के उप प्रमुख हैं। हरेंद्र जी, क्या होने जा रहा है? दोनों तरफ वाई समीकरण, एक तरफ ओम प्रकाश यादव, एक तरफ अवध बिहारी चौधरी, कौन किसको पटकनी देगा? एक बात याद आती है जब मंत्री जी ने कहा था कि एक चेरुआ लड़ाई एक मेरुआ लड़ाई होती है, क्या सर याद है आपको?
हम्म, सही बात।
तो इस बार क्या होने जा रहा है, चेरुआ की मेरुआ क्या होने जा रहा है?
तो होने वाला है वो हो गया, बाकी कहाँ है।
हो गया है।
हम्म।
<laughs> क्या होगा हरेंद्र जी?
हम लोग चुनाव जीत ही गए हैं।
जी।
और जो आदमी मन में मिठाई खाने के लिए बैठा है वो काउंटिंग से पहले ही चला जाएगा।
अच्छा,
आ, हम लोग है यही नहीं सीवान सीट नहीं पूरे बिहार जीत रहे हैं। तेजस्वी जी जो है मुख्यमंत्री जी बन रहे हैं। आ, हमारे मंत्री जी भी जो है ना मुख्यमंत्री के नीचे के जो भी पोस्ट है वो हमारे मंत्री जी का प्राप्त होगा। क्योंकि अनुभव आद, अनुभवी आदमी यही है। आ इनसे परामर्श ले के भी तेजस्वी जी कोई काम करेंगे तो अपना नीचे वाला जो पोस्ट सबसे अच्छा है वो इनको मिलेगा। आ हम लोग जीत गए हैं। आ कल हम लोग गले मिलकर सब लोगों से हम लोग अभी देंगे सब लोगों को जो हम लोग का वोट दिया है उसका भी मान सम्मान है एकदम मनेगा।
मतलब कल जीत का जश्न मनेगा।
आज जो वोट दिया है उसके से भी हम लोग गला मिलेंगे। जो आके लड़ा है वो अपने सीवान छोड़ के चला जाएगा या नहीं।
चलिए, तो आपने देखा है कि यहाँ पे अवध बिहारी चौधरी के जो समर्थक हैं, RJD के जो उम्मीदवार हैं सीवान से अवध बिहारी चौधरी, कल फैसला जो होगा कल आएगा कि कौन जीतता है कौन हारता है, लेकिन काफ़ी उत्साह देखा जा रहा है। एक बार फिर से हम दिखाएंगे कि देखिए अवध बिहारी चौधरी तमाम अपने समर्थकों के साथ यहाँ पर मौजूद हैं। तमाम RJD के जो कार्यकर्ता हैं उनमें उत्साह देखा जा रहा है और अवध बिहारी चौधरी का कहना भी है कि हमारी जीत तय है, लेकिन कल जब ईवीएम मशीन खुलेंगे आठ बजे से जो काउंटिंग की प्रक्रिया है वो शुरू होगी, उसके बाद जो फैसला आएगा तभी पता चल सकेगा कि सीवान सदर का विधायक कौन होता है। तब तक के लिए थोड़ी देर के लिए इंतजार करना होगा। हमारे सहयोगी आशीष कुमार गोलू के साथ चंदन कुमार, ATN LIVE, Siwan.